नमस्कार, आप देख रहे हैं the voice of common man news Hindi and English. हमारे चैनल के चीफ एडिटर समीर कुरैशी के साथ आइए आपको ले चलते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की ओर, जो कि आ रही है सीधे साउथ मुंबई से। मुंबई से इस वक्त की बड़ी update, south Mumbai anti narcotic cell Worli unit ने मस्जिद बंदर कुर्ला स्ट्रीट में पेट्रोलिंग के दौरान तीन लोगों को अरेस्ट किया है। ये तीनों लोग काफी सालों से एमडी ड्रग का कारोबार कर रहे थे। जी हाँ, एमडी ड्रग का कारोबार ही काफी टाइम से कर रहे थे और इस अवैध धंधे में इन्होंने करोड़ों की प्रॉपर्टी बना ली है। इसी क्रम में साउथ मुंबई ने आज 204Gram MD drugs और कैश टोटल चालीस लाख पंचानवे हजार का माल इन लोगों से बरामद किया। जी हाँ, आरोपी में करीम फारूक शेख, दूसरा Nasir जुगाड़ी अजीज शामिल है। साथ ही तीन अन्य आरोपियों को भी मझगांव से पुलिस ने अरेस्ट किया है। जी हाँ, आपको बताएं, मुंबई पुलिस की एंटी नारकोटिक सेल और वर्ली यूनिट ने पेट्रोलिंग के दौरान मस्जिद बंदर ईस्ट कुर्ला स्ट्रीट के पास से इन लोगों को पकड़ा है, जो कि एमडी ड्रग्स के लेन देन का काम कर रहे थे। इन पकड़े गए लोगों से जब पूछताछ की गई तो मझगांव जीना भाई राठौर मार्ग से तीन अन्य लोगों को भी गिरफ्तार किया गया है। एनडीपीएस के तहत यह कार्रवाई की गई है। एएमसी वर्ली ने कुल छह लोगों को इस क्रम में गिरफ्तार किया है। इनके पास से कुल 204Gram MDDrug और लगभग चालीस लाख पंचानवे हजार का माल बरामद हुआ है। मुंबई के police commissioner Vivek Phansalkar, special police commissioner Deven Bharti, joint police commissioner in crime Lakshmi Gupta, additional police commissioner in crime Shashi Kumar Meena, DCP NC Amogha Gaonkar, साथ ही additional SP incharge Dattatreya Nale इस कार्रवाई में शामिल रहे हैं और इन्होंने इतनी बड़ी सफलता हासिल की है। हमारी गुजारिश है, साथ ही अनुरोध है मुंबई के पुलिस कमिश्नर विवेक फांसलकर, साथ ही वर्ली पुलिस यूनिट से कि इन लोगों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए। जय हिंद, जय महाराष्ट्र। समीर कुरैशी।